हेलो दोस्तों, Brijraj Kitchen में आपका स्वागत है। गर्मियों के मौसम में अगर आपने रायता नहीं खाया तो क्या खाया? तो चलिए आज बनाते हैं रायता। एक खीरा को हम कद्दूकस कर लेंगे या फिर बारीक काट लेंगे। एक टमाटर को भी हम बारीक काट लेंगे। अब आती है प्याज की बारी। प्याज को भी हमें करना है बारीक काट। अब एक छोटा सा हरी मिर्च जो बहुत ही तीखा है, इसको भी हम बारीक काट लेंगे। अब यहाँ हम दही का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर मैंने मिट्टी वाले बर्तन के दही का इस्तेमाल किया है, जिसमें से सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है। आप नॉर्मल दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक कटोरी हम दही का इस्तेमाल करेंगे। अब दही को हमें मथना है। यहाँ मैं मथनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास मथनी नहीं है तो कोई बात, आप मिक्सी बाउल में डालकर इसे पीस सकते हैं या फिर चम्मच की सहायता से आप इसे फेंट सकते हैं। इसे पाँच से सात मिनट तक हम फेंटेंगे, जब तक इसकी गुठलियाँ ना ख़त्म हो जाएं। अब जाकर ये एकदम स्मूथ सा तैयार हो चुका है। दही हमारा अच्छी तरह से फिट चुका है। अब मथनी को रखेंगे साइड में। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज, खीरा भी डाल देते हैं इसमें, टमाटर भी और तीखी वाली हरी मिर्च। छोटे चम्मच से आधा चम्मच हम भुना हुआ जीरा पाउडर इस्तेमाल करेंगे और नमक स्वाद के अनुसार। अब करना है इन सबको अच्छी तरह से मिक्स, ताकि नमक और भुना हुआ जीरा चारों तरफ फैल जाए। अच्छी तरह फेंट लेंगे इसे। इस तरह से हमारा रायता बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। जब भी भूख लगे रायता बनाकर खाइए सादा एक कटोरी, या फिर दाल चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, दोपहर में खाइए और मज़े करिए।